Information Technology Centre को Subscribe करने के लिए ये वाला बटन दबाएं। Welcome friends, मेरे चैनल Information Technology Centre में आपका फिर से स्वागत है। हम NPS नेशनल पेंशन स्कीम की सीरीज खत्म कर चुके हैं। मैंने आपके समस्त प्रश्नों के जवाब दे दिए। अब इसी में प्रश्न 42 और प्रश्न जो 67 था उसमें एक नई चीज का पता चला है। जो हमने चीज बताई थी प्रश्न 42 और 67 में, उसमें कुछ ऐसी चीज का पता चला है जिससे KVS और NPS NVS के कर्मचारियों के लिए ये बहुत बुरी खबर बन गई है। केन्द्रीय विद्यालय संगठन और नवोदय विद्यालय समिति के जितने भी कर्मचारी हैं NPS वाले, उन सब के लिए ये बुरी खबर है। मरने के बाद भी चैन नहीं, यही मेरा आज का इसका टाइटल रखा है, क्योंकि ऐसी खबर है कि कोरोना काल में डेथ पे डेथ हुई जा रही है, लेकिन केंद्रीय विद्यालय संगठन और नवोदय विद्यालय समिति दोनों ही कुछ भी नहीं कर पा रही है अपने NPS के कर्मचारियों के लिए। तो देखते हैं इस पूरी खबर को और इस पूरी डिटेल्स को। सबसे पहले मैं आपको याद दिला दूं, मेरा ये प्रश्न 42 देख लेना, जिसमें हमने चर्चा की थी कि केंद्र सरकार के कर्मचारी की रिटायरमेंट से पहले मृत्यु होने पर नॉमिनी को कितना पैसा मिलेगा। उसमें मैंने आंसर दिया था, आपको याद हो, और इसकी डिटेल चर्चा और उसमें अच्छी तरह देख लेना कि मैंने बताया था as per office memorandum number 384106 P and P W A dated 5/5/2009, the central government subscriber covered under NPS are eligible for family pension in case of death disability during the service. जिसमें मैंने आपको बताया था कि यदि केंद्र सरकार के कर्मचारी की रिटायरमेंट से पहले मृत्यु हो जाती है तो नॉमिनी को फेमिली पेंशन मिलेगी। कब? डेथ हो जाए या डिसेबिलिटी हो जाए ड्यूरिंग द सर्विस, NPS के कर्मचारी को, ये बताया था मैंने। और फेमिली पेंशन जो पुराने लोग हैं वो तो अच्छी तरह जानते हैं, नए लोग भी सुन लें कि फेमिली पेंशन एक बहुत जबरदस्त अच्छा ऑप्शन होता है यदि NPS के कर्मचारियों को मिलता है, क्योंकि उसमें जितनी आपकी लास्ट ड्रॉन सैलरी होती है उसकी आधी सैलरी आपको फेमिली पेंशन के रूप में दी जाती है। तो ये हमने प्रश्न 42 में चर्चा की थी। फिर प्रश्न 67 जो मैं लेके आया 67, उसमें हमने बात की थी कि केंद्र सरकार के कर्मचारी को NPS में ग्रेच्युटी मिलेगी क्या। तो उसमें मैंने आपको आंसर दिया था yes, as per latest OM number 75/2012 PNPWF BDT 2608/2016 का था ये, issued by department of pension and pensioners welfare. The central government employees covered under NPS are eligible for retirement gratuity and death gratuity. ये सारी चीजों की खबर दी थी कि केंद्र सरकार के कर्मचारी को इस ऑर्डर के अनुसार रिटायरमेंट ग्रेच्युटी भी मिलेगी और डेथ ग्रेच्युटी भी मिलेगी। अगर वो सर्विस के दौरान उसका डेथ हो जाती है तो उसको डेथ ग्रेच्युटी भी दी जाएगी। ये दोनों ही बहुत बड़े बेनिफिट होते हैं। ग्रेच्युटी के संबंध में मैंने अलग से वीडियो बना रखा है, आप मेरी प्लेलिस्ट जरूर चेक करें, उसमें आपको सब कुछ सारे NPS के सारे प्रश्नों के जवाब मिलेंगे, उसमें आप जरूर देख लें। तो ये प्रश्न बयालीस और सड़सठ में हमने चर्चा की थी, लेकिन उस वक्त ये चर्चा सही थी। अब इसी चर्चा से एक चीज निकल के आई है, वो है ऑटोनॉमस बॉडीज, जो हमारा केंद्रीय विद्यालय संगठन और नवोदय विद्यालय समिति क्या है, ऑटोनॉमस बॉडीज है, उनके ऊपर क्या नियम लागू है, क्या उन्हें भी प्रश्न बयालीस में जो लाभ बताया है वो मिलेगा या प्रश्न सड़सठ में जो मैंने लाभ बताया था वो मिलेगा। तो देखते हैं उसी प्रश्न का उत्तर लेटर के माध्यम से। फ्रेंड्स, ये आ चुके हैं हम केंद्रीय विद्यालय संगठन के लेटर पे। ध्यान दें, केंद्रीय विद्यालय संगठन भी ऑटोनोमस है और नवोदय विद्यालय संगठन भी ऑटोनोमस है, तो दोनों के संबंध में यही नियम लागू होगा। आप ये सोचे कि ये केंद्रीय विद्यालय संगठन का ऑर्डर है तो नवोदय में लागू नहीं होगा, डेफिनेटली यही ऑर्डर नवोदय में भी लागू होगा। सोलह पांच दो हजार उन्नीस का ये ऑर्डर है जिसका क्रमांक ये है, आप देख सकते हैं, आप खुद भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो डिप्टी कमिश्नर ने लिखा है केंद्रीय विद्यालय संगठन को, ऑल रीजनल ऑफिस को, extension of benefits of retirement gratuity and death gratuity to the employees of autonomous body organization covered under national pension system NPS। उस संबंध में ये लेटर है। तो क्या लिखा है लेटर में देखिए clearly, I am in I am to inform you that Ministry of HRD Human Resource Development vide letter, इसका नाम चेंज हो चुका है एचआरडी का, वाइड लेटर डेटेड बाईस चार दो हजार उन्नीस has directed KVS for stoppage, ध्यान दे, for stoppage of retirement and death gratuity to the NPS subscriber forthwith. HRD ministry ने 22/4/2019 को कोई लेटर जारी किया है केंद्रीय विद्यालय संगठन को, जिसके माध्यम से उन्होंने KVS को दिशा निर्देश दिए कि आप अपने NPS में जो कर्मचारी हैं, NPS जो सब्सक्राइबर्स हैं, उनको मिलने वाली किसी भी प्रकार की रिटायरमेंट और डेथ ग्रेच्युटी को तत्काल रोक दें, उन्हें इसका लाभ नहीं दिया जाएगा। तो फिर केंद्रीय विद्यालय संगठन ने क्या कहा, देखिए, therefore death and retirement gratuity and provisional family pension in terms of CCS pension rules 1972 will not be payable to NPS subscriber with effect from 3/34/2019 till further order. तो केंद्रीय विद्यालय संगठन ने नए आदेश जारी किए जिसमें डेथ ग्रेच्युटी, रिटायरमेंट ग्रेच्युटी और साथ में तीसरा फैमिली पेंशन भी मना कर दी गई है अपने कर्मचारियों के लिए अगले ऑर्डर तक।
ये सारे आदेश दे दिए गए हैं। तो तीन चीजें रोक ली गई हैं, डेथ ग्रेच्युटी भी रोक ली गई है, रिटायरमेंट ग्रेच्युटी भी रोक ली गई है और फेमिली पेंशन का जो नियम लागू किया गया था वो भी रोक लिया गया है। इसका मतलब है ऑटोनॉमस बॉडीज जो केन्द्रीय विद्यालय संगठन और नवोदय विद्यालय समिति है उसमें NPS कर्मचारी को ना तो डेथ ग्रेच्युटी मिलने वाली है, कोरोना काल में बहुत सारे कर्मचारियों की डेथ हो रही है तो उन्हें किसी प्रकार का कोई लाभ नहीं मिल रहा है, तो ये डेथ ग्रेच्युटी भी नहीं मिल रही है, रिटायरमेंट ग्रेच्युटी भी नहीं मिलेगी, बहुत तगड़ा नुकसान है ये। और फेमिली पेंशन बहुत भयंकर नुकसान है क्योंकि डेथ होने पर फेमिली पेंशन और ये डेथ ग्रेच्युटी सबसे इंपॉर्टेंट होती है, जिसमें फेमिली पेंशन में कर्मचारी की जितनी सैलरी होती है उसकी आधी सैलरी लगभग उसे डायरेक्ट मिलती है उसके नॉमिनी को, उसके परिवार को, जब तक वो है, ठीक है। और ऐसे ही एक तो ये चीज मिलती है, दूसरा डेथ बेनिफिट क्या होता है इसमें NPS में कि डेथ होने पर ग्रेच्युटी मिलती है, जो भी डेथ के नियम से अलग होते हैं, ध्यान रखना। ग्रेच्युटी में दो तरह के नियम है, जिंदा लोगों के लिए अलग नियम है और जो मर गए हैं उनके नॉमिनीज के लिए अलग नियम है। तो ये मेरे ग्रेच्युटी का वीडियो आप जरूर देख लें, मेरी NPS की जो प्लेलिस्ट है उसमें सारे वीडियो दे रखे हैं, आप उनको जरूर देखें ताकि आप दूसरों की भी मदद कर पाएं और अपने खुद के परिवार की भी मदद कर पाएं। तो कहने का मतलब केंद्रीय विद्यालय संगठन और नवोदय विद्यालय समिति के कर्मचारियों को, जो NPS के कर्मचारी हैं 2004 के बाद से जुड़े हुए हैं, उन्हें ना तो डेथ ग्रेच्युटी का फायदा मिल रहा है, ना रिटायरमेंट ग्रेच्युटी का फायदा मिल रहा है, ना फेमिली पेंशन का। अभी तक भारत सरकार ने केवल ये ऑर्डर केंद्रीय कर्मचारियों के लिए लागू किया है, ऑटोनोमस जो बॉडीज है उनके लिए अभी तक ये नियम लागू नहीं हुआ है। तो फिर सर क्या करें, ये तो बहुत बड़ा नुकसान है। नुकसान है तो है, हमको घंटियां बजानी पड़ेंगी केंद्रीय विद्यालय को, नवोदय विद्यालय को और साथ में भारत सरकार को। आप ट्विटर के माध्यम से, फेसबुक के माध्यम से, जिस भी माध्यम से, या आपके कोई सांसद जानकार हों या जो हमारी नवोदय विद्यालय एसोसिएशन है उनके पदाधिकारियों को कहें, जो भी एसोसिएशन है वो लेटर लिखे भारत सरकार को, फाइनेंस मिनिस्ट्री को, सबको लेटर लिखे कि कोरोना काल में इतनी डेथ हो रही है, कर्मचारियों के बेनिफिट के लिए कुछ तो कीजिए। तब जाकर ये समिति, केंद्रीय विद्यालय संगठन ये जागेंगे और सरकार जागेगी, तब ये नया ऑर्डर आ पाएगा। तब तक हमको ये जबरदस्त नुकसान है। इसलिए मेरी केंद्रीय विद्यालय समिति की ऑर्गेनाइजेशन से और नवोदय विद्यालय समिति की जो ऑर्गेनाइजेशन हैं उन सभी से निवेदन है कि इस संबंध में सांसदों को पत्र लिखा जाए, भारत सरकार को पत्र लिखा जाए और जितनी जल्दी हो सके ये नियम लागू करवा लिया जाए, जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट के कर्मचारियों के लिए लागू हो चुका है लेकिन ऑटोनोमस के लिए लागू नहीं है, जिसके कारण हमारे कर्मचारियों को बहुत भयंकर नुकसान हो रहा है और वो कोरोना काल में भी उनको बहुत जबरदस्त नुकसान हो रहा है। आज के वीडियो के लिए इतना काफी है। आप मेरे चैनल से जुड़े रह सकते हैं, वहां आपको जितनी भी ऐसी इंफॉर्मेशन है वो मिलती रहेंगी। मेरे चैनल पर आपको संपूर्ण शेयर बाजार और NPS नेशनल पेंशन स्कीम की 100% सही और संपूर्ण जानकारी मिलेगी। आप मेरे चैनल पर प्लेलिस्ट चेक करें।
Information Technology Centre channel को Subscribe कर लें और आज का पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।